बहुत अच्छे से बात करते थे। कुछ नहीं बोले।
कुछ नहीं बोले। कुछ नहीं बोले कि क्यों भाग गई, ऐसा क्यों कदम उठा ली, कि क्या दिक्कत हुई थी?
हाँ।
हमें लग रहा है कोई गहरा घाव आपको लगा है, आप बता नहीं रही हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं, बहुत याद आता था बस कि कैसे रहते होंगे।
हम्म हम्म। मम्मी पापा मम्मी पापा के लिए रोती थी।
हाँ, मम्मी पापा भाई।
देखिए ना सामने का है
वो पुराना दिन हम लोग को याद आता है, बहुत तकलीफ़ भरा था वो दिन ना।
कितना क्या तकलीफें थी बताइए ना, जिससे और भी लोग इससे सीख लें।
अपनी माँ बाप को सोच
क्या सोचे थे? यही सोचे थे कि मैं भाग जा रहा हूँ, मम्मी पापा रोएं चाहे जो करें, यही सोचे थे आप?
नहीं, यही।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं j Bharat News. इस वक्त मेरी मौजूदगी उत्तर प्रदेश के jaunpur ज़िले में है और मेरे साथ प्यार करने वाली एक जोड़ी है जो प्यार करती है, मोहब्बत करती है और घर से भागते हैं लोग, घर से भाग करके शादी करते हैं और इनको ये भी डर नहीं लगता कि जो माँ बाप हमें पालते हैं, पोसते हैं, इतना बड़ा करते हैं, उनको छोड़ करके ये लोग प्यार के लिए भाग जाते हैं। तो हम सारा कुछ इनसे कहानी जानेंगे। रोहित जी, बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, धन्यवाद आपको हमसे मिलने के लिए।
शिखा जी, आपका भी बहुत स्वागत है।
धन्यवाद सर।
आपको आपका प्यार मिला, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म।
अगर यही धोखा दे दिए होते तब क्या करती हैं आप? ये होता है कि नहीं, आप बताइए।
हाँ होता है, लेकिन हमको भरोसा था नहीं देंगे, तभी ना ऐसा किए।
हम्म कैसे भागी थी घर से?
जब मेरा शादी लग रहा था तब।
हम्म क्या हुआ था उस दौरान?
घर वाले को बोले थे शादी के लिए तो इंटर कास्ट को लेकर नहीं किए, इसकी वजह से हम शादी कर।
हम्म हम्म मतलब दूसरी बिरादरी में भाई साहब पढ़ते हैं, बिंद हैं, आप पटेल हैं, इसलिए घर वाले शादी नहीं करते हैं, फिर आप घर से भाग जाती हैं। आपको माँ बाप का मोह नहीं लगता है?
हाँ लगता है, लगता है।
हम्म? लेकिन इनसे इनसे ज़्यादा नहीं।
नहीं, ऐसी बात नहीं है, मम्मी पापा अपनी जगह है, ये अपनी जगह।
हाँ। हम्म।
ला
मम्मी पापा आप जब जन्म ली होंगी घर में, तभी से आपको आपने जो मांगा होगा आपके घर वाले उस चीज़ को ला के दिए होंगे, लेकिन क्या आपने घर के बारे में एक बार भी सोचा है?
हाँ बहुत सोचते थे।
हम्म। क्या सोची? यही सोची कि मेरा यार कह दिया तो मैं भाग जाऊं?
नहीं, ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
अब क्या बताएं हम।
कोई जवाब नहीं है आपके पास। फिलहाल आपके प्यार की शुरुआत कैसे होती है रोहित जी?
हम लोग स्कूल टाइम में मिले थे, टेंथ में पढ़ते थे तब उस समय।
हम्म टेंथ में पढ़ते थे, एक ही स्कूल की बात है?
एक ही नहीं नहीं अलग स्कूल था, एक रास्ते से जाते थे, उसी समय मिले थे हम लोग।
एक स्कूल की ये बात नहीं है, आप दोनों लोग अलग अलग स्कूल में पढ़ाई करते हैं, लेकिन एक ही रास्ते से आना जाना होता था, तो वहीं पर मिलना हो गया।
हाँ।
कैसे हुआ मिलना?
रास्ते में आते जाते मिलना हो गया था हम लोग का, तो उसमें नंबर शेयर हुआ था तो बातें चालू हुई थी।
हम्म मतलब आते जाते नंबर भी शेयर कर लिए। कितनी जल्दी से शेयर कर लिए थे नंबर?
हाँ।
कितना?
अरे तो मतलब ये कुछ मतलब एक दो दिन की बात नहीं ना, हमेशा उसी रास्ते से आना जाना रहता था, एक दूसरे को देखना रहता था।
हम्म मतलब कई साल देखे थे उसी रास्ते पे चलते हुए कि कई मही, कई महीने?
हाँ, कई महीने कई महीने। हम्म।
कई महीने आपने देखा। पहले नंबर कौन शेयर किया?
हम ही ने नंबर शेयर किया था।
आप नंबर इनको दे दिए कि कौन सा माध्यम था वो नंबर देने का?
हम इनको नंबर याद कराए थे बोलकर।
नंबर आपको दिए, आप याद कर ली?
हाँ।
ऐसा हो गया था?
हाँ।
हाँ।
आपने नंबर बताया, ये नंबर याद कर ली।
हाँ, क्योंकि उस समय का वो नंबर बहुत सरल था, एक बार में याद हो जाता था।
हाँ, डबल जीरो डबल वन जब लगाई बात तभी बंद, ये वाला तो नहीं था?
अरे नहीं
नहीं।
हाँ,
नहीं नहीं, वो नंबर अभी बंद हो चुका है, आप कहिए तो वो नंबर बता देते हैं हम।
अच्छा बता ही दीजिए।
हाँ, इक्यानवे बीस पचास चौबीस पचास।
ये ये वही नंबर है दोस्तों जिस नंबर से इन दोनों की प्रेम कहानी शुरू होती है। इसी नंबर से दोनों लोग बात करते हैं। तो पहले फोन कौन कर लिया था?
हम नंबर दिए थे तो पहले यही फ़ोन की थी, क्योंकि इनका नंबर तो मेरे पास था नहीं।
हाँ, पहले तो कॉलिंग भी बहुत महंगा हुआ करता था, दो रुपए ढाई रुपए करता था ऐसे।
हाँ, ऐसे ही करता था। तो हम ही कॉल किए थे इनको। हुँ।
हम्म आपने इनको कॉल कर लिया, फिर क्या रिस्पांस आया कि बतियाने लगे तुरंत कि वेट किए थे दो चार मिनट?
हाँ। वेट किए थे, थोड़ा बहुत बात किए, हाल-चाल पहले तो हुआ ऐसे-वैसे और कुछ नहीं।
हम्म हम्म आप किस मकसद से फोन की थी? मतलब कि ये आ, कि प्यार हो ही गया था कि इसीलिए?
नहीं, हमें ऐसे नहीं फ़ोन किए थे, हमको हो रहा था कि बात करें फ्रेंड के नाते, फ्रेंड के नाते बात करते-करते लव हो गया।
हम्म अच्छा, मतलब कि धीरे धीरे बातचीत करते करते आप दोनों ने समझा कि ये भी हमसे बात करती है, फिर आप दोनों से लव हो जाता है।
हाँ, तो अट्रैक्शन बढ़ता गया तो धीरे धीरे हम लोगों ने एक दूसरे से बातें फिर ज़्यादा होने लगी, तो ऐसे
हम्म इस दौरान आप लोगों के मिलने के दौरान क्या घर वालों को पता चलता है?
हाँ, लेकिन कुछ साल बाद पता चला, दो तीन साल बाद पता चला था।
कितने साल रिलेशन में रहने के बाद आ, घर वालों को पता चलता है, आपके घर वालों को?
3 साल।
मतलब तीन साल आप बिता ले जाती हैं, घर वालों को पता नहीं चलता है। इस दौरान कोई अनहोनी हो जाती है आपके साथ तो?
नहीं, ऐसे
आजकल लड़कियों के साथ क्या हो रहा है आपको पता है कि लोग किस तरह से प्यार के नाम पे धोखा दे रहे हैं?
हाँ, धोखा देते हैं, लेकिन हम लोग का उसमें सिर्फ मतलब कॉलिंग चलता था, बातें चलती थी और फिज़िकल रिलेशनशिप कुछ नहीं रहता था उस समय।
मिलना ऐसे नहीं।
हम्म
जिसकी वजह से हम लोग को, हम लोग के अंदर ये डर नहीं था कि क्या होगा हम लोग के साथ क्या नहीं। फिर धीरे धीरे अट्रैक्शन बढ़ता है तो उसके बाद हम लोगों ने, हम लोग का रिलेशन छः साल तक आता है।
हम्म
तो तीसरे साल में घर वालों को पता था तो घर वालों ने मना किया, तो फिर हम लोगों ने बीच में बात करना बंद कर दिया।
जब इनके घर वालों को पता हुआ तो क्या रिएक्शन था आपके प्रति?
हाँ।
कई बार होता है कि जैसे फैमिली, लड़की की फैमिली वाले देखते हैं कि लड़का हमारे घर की लड़की से बातचीत कर रहा है, तो फिर कई लोग अ, मारने पीटने की भी बात करते हैं, कई लोग पुलिस के पास कंप्लेन भी करते हैं कि आपके साथ क्या हुआ?
तो हमको इनके घर वालों ने कॉल किया और बोला कि अब उनसे बात नहीं, कुछ नहीं, नॉर्मली सिर्फ़ समझाए थे कि बात मत कर किया करिए इज़्ज़त है हमारे घर की भी, आपके घर की भी और एक दूसरे से शादी भी आगे चल के नहीं हो पाएगा।
धमकाया कि ऐसे ही नॉर्मल? हम्म। हम्म। हम्म।
उसी समय शादी के बाद बोल दिए थे कि इंटर कास्ट है, नहीं हो पाएगा।
हम्म।
उसके बाद रिलेशन जब छः साल
मतलब शिखा के घर वालों ने बात साफ पहले ही मना कर दिया था कि शादी नहीं हो सकती क्योंकि हम लोग दूसरी जात के हैं।
हाँ। हाँ, आप लोग बात मत किया करिए, यही सब था।
हम्म। तो फिर आप कैसे घर वालों को मनाती हैं? कुछ आप घर पे बात करती हैं कि तीन साल बाद जब आपको घर, आपके घर वालों को पता हो जाता है, आपको क्या कहते हैं घर वाले?
जब बोलते हैं शादी के लिए तो कहते हैं नहीं अदर कास्ट है शादी मत करो।
हम्म। कहते हैं दूसरी जात का लड़का इसलिए हम शादी नहीं कर सकते हैं, समाज क्या कहेगा।
हाँ समाज क्या कहेगा।
फिर आप क्या कहती हैं, आपका क्या जवाब होता है?
हम्म।
आपने कुछ तो कहा होगा कि नहीं मैं प्यार करती हूँ।
नहीं हम तो यही बात है घर पे ऐसे कभी नहीं लड़ते थे कि नहीं हमको उन्हीं से करना है ऐसे वैसे।
हम्म, सामने देखिए ना।
बोल दिए बोल दिए थे करने के लिए जब वो सब नहीं किए तो तब हम लोग अपना कर लिए। ये कहिए कि घर वालों से लड़ें ऐसा नहीं।
हम्म। आप घर वालों को मनाती नहीं है कि मैं इन्हीं से शादी करूंगी, ऐसा नहीं कर मनाती हैं?
मनाते हैं कहते हैं लेकिन वो सब कास्ट को लेकर खाली मना करते हैं तो उसके आगे हम क्या बोल सकते हैं।
हम्म। क्या डांटते उटते भी हैं इस दौरान?
नहीं डांटते नहीं हैं बस कहते हैं यही तो बात है मेरे घर वाले बस बोलते थे कि नहीं अदर कास्ट है मत करो डांटे उटे नहीं।
हम्म। डांटते नहीं थे इसका फायदा उठाएं क्या आप?
समझाते थे समझाते समझाते थे।
डांटते नहीं थे इसका फायदा उठाएं क्या आप?
नहीं ऐसी बात नहीं है।
हाँ? अगर सोचिए एक बार के लिए आप सोचिए कि आप जिस लड़के से ए, रोहित भाई ठीक हैं, हम रोहित भाई को नहीं कह रहे हैं, बाई चांस अगर कोई ऐसा आज समाज में ये सब बहुत तेज़ी से एक वायरस की तरह फैल रहा है कि लोग घर से भाग रहे हैं, शादी कर रहे हैं, दो तीन साल रिलेशन में रह रहे हैं और फिर छोड़ के भाग जा रहे हैं, ऐसा हो रहा है कि नहीं?
हाँ, ऐसा हो रहा है, बहुत जगह देखा जा रहा है।
ऐसा हो
अब अभी कल को मान लीजिए रोहित न होते, कोई ऐसा लड़का मिल गया होता, वो छोड़ के भाग जाता, क्या करती आप? रोती, न्याय मांगती?
हाँ लेकिन विश्वास था तभी ना ऐसा किए हैं ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
हम लोग का रिलेशन के छः साल हो गए थे तो हम लोग एक दूसरे का बैकग्राउंड जानते थे कि कैसा है, क्या करते हैं, क्या नहीं करते हैं,
हाँ।
हम्म।
इसलिए ऐसा किए। और वैसे भी और लोग जो लोग देखना चाहते हैं वो हमारे बनारसी जोड़ी भी देख सकते हैं कि हम लोग का बिहेवियर क्या है और क्या करते हैं, हम लोग कैसे रहते हैं। ब्लॉग चलता है बनारसी जोड़ी नाम से।
अच्छा, घर से भाग करके आप लोग ब्लॉग बना लेते हैं।
हाँ, बनारसी जोड़ी नाम से ब्लॉग चैनल स्टार्ट किए थे हम लोग।
हम्म, हाँ।
अच्छा, जब शुरू में आप भागी तो कैसे कैसे गई, कहाँ कहाँ गई, क्या क्या परेशानियाँ उठाई? क्योंकि बहुत सारी लड़कियाँ हैं जो ऐसे ही मुंह उठा के भाग जाती हैं, कहीं ना कहीं उनको ऐसा नहीं करना चाहिए, है कि नहीं?
हाँ नहीं हाँ नहीं करना चाहिए।
हम्म, क्या क्या दिक्कत हुआ था आपको जिससे और बाकी लड़कियां इससे सीख लें? क्योंकि इस तरह के कदम उठाने से पहले कई बार सोचे, मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि प्यार करना गलत है, शादी करना गलत है, अ, इ- इस तरह की चीज़ें गलत है, लेकिन कुछ चीज़ें सोच समझ के होशो हवास में फैसला लिया जाता है।
हाँ।
तो क्या क्या दिक्कतें हुआ था जब आप लोग घर घर वाले नहीं माने, ठीक है, फिर आप लोग प्लान कैसे बनाते हो घर से भागने का?
यही सब कुछ करते हैं, हमको कुछ नहीं बताते हैं।
वो प्लान ऐसे रहता है कि इनको कई मतलब रिश्ते आने लगे।
हम्म।
पहला रिश्ता आया था तभी से हम लोग परेशान हो गए थे, तो साल भर तक हम लोग देखते रहेंगे।
हम्म।
दो रिश्ते आए, तीन रिश्ते आए, ऐसे करके चार पांच रिश्ते आ गए इनके।
हम्म।
तो जब इनको जो रिश्ता पसंद आ गया इनके घर वालों को, तो वही मतलब छेकैया करने वाले थे रिसेप्शन।
हम्म। अच्छा।
तब लास्ट में हम लोग के पास कोई चारा नहीं बचा, क्योंकि हम लोग ने साल भर तक पेशेंस किया। उसके बाद उस पर बहुत चीज़ें सोचें कि अब अगर भाग जाएंगे तो इज्जत ये रहेगा वो रहेगा, समाज के हम लोग भी सोचें।
हम्म। हम्म।
जब कोई रास्ता नहीं बचा तब हम लोग नोएडा जाने के लिए सोचे थे।
हम्म।
तो नोएडा जाके वहाँ से मंदिर से शादी किए थे हम लोग।
तो कोर्ट मैरिज नहीं हुई, मंदिर से शादी हुई?
हाँ अभी उनका इनका एक इक्कीस साल नहीं था हुआ ना, दो महीने कमी कम था, तो इसके लिए कोर्ट
हम्म।
तो नोएडा नोएडा में मंदिर से हुआ था, फिर बनारस हम लोग वापस आए तो यहाँ पे कोर्ट मैरिज हो गया।
मैरिज।
यहाँ पे कोर्ट मैरिज कर लिए।
हाँ।
हाँ हो गया।
तो कितनी दिक्कत होती है मतलब कि जब घर से भागते हैं, आप बता रहे थे आपको खोजने पुलिस भी जाती, क्या कुछ कहानी थी?
हाँ हाँ। तो हम लोग जब नोएडा में थे तो उस समय हमारे घर वाले बहुत परेशान थे।
हम्म।
तो मेरे मोबाइल को बीच में हम एक बार स्टार्ट किए थे तो उसी को ट्रेस कर लिया गया था, लोकेशन लास्ट लोकेशन देखकर।
हम्म। अच्छा, आप घर से नंबर वंबर सब बंद करके भाग जाते हैं?
हाँ, बंद करके गए थे। तो लास्ट लोकेशन।
आपको डर नहीं लगता है कि मतलब मैं कहाँ जा रहा हूँ, कहाँ भाग रहा हूँ, अ, क्या अनहोनी हो जाए, क्या होनी हो जाए, क्या मेरे साथ हो, ऐसा कुछ नहीं हुआ?
नहीं, हम लोग मतलब सोच समझ के गए थे ना, और अ, किसी के परिचित से गए थे, जिससे मतलब हमारी बातें होती थी, उनसे परिचित से गए थे, इसलिए हम लोग को इस चीज इन चीज़ों का डर नहीं था कि कहाँ रहेंगे क्या करेंगे।
हम्म हम्म। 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 फिर कैसे ट्रेस होता है मोबाइल आपका?
तो वही मोबाइल हम एक बार ऑन कर देते हैं तो लास्ट लोकेशन ट्रेस हो जाता है, जिसके बाद हमारे फैमिली से कोई जाता है पुलिस को लेकर, हम लोग के साथ, हम लोग को साथ में लेकर चले आते हैं घर पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके बाद हम लोग की शादी करा दी जाती है घर से।
इस दौरान जब आप घर से भाग जाते, कितने दिन घर से भागे रहते हैं?
हम लोग पूरे एक महीने भागे थे, क्योंकि सात तारीख को दिल्ली पहुँचे थे और वहाँ से फिर सात तारीख को पकड़ के आठ तारीख को यहाँ पे पहुँचे थे बनारस अगले महीने में।
हम्म। हम्म। पूरा एक महीना आप रहते हैं।
और हाँ, नौ तारीख।
इस दौरान इस दौरान माँ बाप के ऊपर क्या बीती होगी, आपने जरा भी सोचा है इसके बारे में कि प्यार के लिए सबको माँ बाप को भी कुर्बान कर दिया आपने?
हाँ, बहुत सोचे। नहीं नहीं, बहुत सोचे थे उन्हीं माँ बाप को सोच।
क्या सोचे थे? यही सोचे थे कि मैं भाग जा रहा हूँ, मम्मी पापा रोएं चाहे जो करें, यही सोचे थे आप?
नहीं, यही सब सोच के तो हम बीच में मोबाइल खोले थे घर पे कॉल करने के लिए कि घर पे क्या हो रहा है, कैसे हैं पापा मम्मी।
हम्म।
तो उसी बीच में करीब दस पंद्रह दिन बाद।
कितने दिन बाद खोले थे आप मोबाइल? पंद्रह दिन बाद।
हाँ।
सोचिए पंद्रह दिन जो मम्मी पापा अपने बच्चों को पालते पोसते हैं उनका दर्द आप समझ सकते हैं। ये दर्द आप तभी समझेंगे जब आप खुद एक बच्चे के पिता बनेंगे।
हाँ, ये बात तो सत्य है कि हम इस समय उस दर्द को नहीं समझ सकते हैं। लेकिन अपने पिता की जो मजबूरी रही होगी उस समय जो लोग ताने मार रहे होंगे उन चीज़ों को हम समझ सकते हैं।
कि लोग समाज में आज भी कहीं न कहीं दकियानुसी विचारधारा के लोग हमारे ही समाज में रहते हैं। तो सोचिए मम्मी पापा को, आपके मम्मी पापा को कितना प्रताड़ना सहना पड़ा होगा।
हाँ, बिल्कुल।
आपने इन चीज़ों को सोचा था कभी?
हाँ, बहुत सोचे थे इसीलिए ना हम लोग 1 साल तक पेशेंस किए थे जब तक इनका शादी एकदम बिल्कुल फिक्स नहीं हो गया तब तक। जब लास्ट में कोई ऑप्शन नहीं बचा, तब हम लोगों ने ऐसा किया।
हम्म हम्म। आप लोग मतलब बेइंतहा प्यार करते थे। काहे रोने लगी हैं आप?
हाँ, एक
आप काहे रोने लगी बताइए? मम्मी पापा की याद आ रही है?
नहीं, अब तो मम्मी-पापा मिल गए हैं।
मम्मी पापा मिल गए फिर काहे रो रही हैं आप? एक खुशी की
याद आता है उस दिन।
क्या याद आता है? इधर देखिए ना सामने।
वो पुराना दिन हम लोग को याद आता है, बहुत तकलीफ़ भरा था वो दिन ना।
काहे कितना क्या तकलीफें थी बताइए ना, जिससे और भी लोग इससे सीख लें। मैं इसलिए सवाल नहीं पूछ रहा हूँ कि भाई आपके ऊपर क्या बीती है, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि लोग तकलीफ में भी जीते हैं, कैसी ज़िंदगी गुजारते हैं। इस प्यार का मतलब ये नहीं होता सिर्फ घर से भाग जाना, उसके लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ देनी पड़ती है। इधर से भी माँ बाप परेशान होते हैं, आपके तरफ से भी माँ बाप परेशान होते हैं। समाज क्या कहता है, आपको कहता है, आपके माँ बाप को कहता है, कितने लोगों को प्रताड़ना झेलनी पड़ती है?
बहुत।
बहुत झेलनी पड़ती है। सोचिए आपके माँ बाप को लोग क्या कह रहे होंगे।
तो एक बार माँ-बाप को भी समझना चाहिए कि उनके बच्चों की बातें क्या हैं। कम से कम जब वो बच्चे बोल रहे हैं जिसको देखने के लिए उनको देख लेना चाहिए, उनका बैकग्राउंड जान लेना चाहिए कि वो लड़का कैसा है या फिर लड़की कैसी है, शादी करा देना चाहिए। लेकिन ऐसे में जब इंटरकास्ट होता है तो माँ-बाप भी जो होते हैं वो सीधे डायरेक्ट सिर्फ़ अ, समाज को देखते हैं, कास्ट को लेकर।
समाज को।
आज भी हमारे समाज में कहीं न कहीं दकियानुसी विचारधारा के लोग हैं। हालांकि बहुत परिवर्तन हो गया है, लोग पढ़े, जो पढ़े लिखे माँ बाप हैं, कहीं न कहीं जो समझदार परिवार के लोग हैं, समझदार माता पिता हैं, कहीं न कहीं अपने बच्चों की खुशी में ही खुशी देखते हैं और कहीं न कहीं समाज को अब इग्नोर भी कर रहे हैं। आप भी इस बात को मान रहे हो, क्योंकि जब आप नहीं माने, घर से भाग गए, आपकी ही खुशी के लिए माँ बाप ने नहीं सोचा कि समाज क्या कहेगा, आप दोनों की खुशी के लिए आपकी शादी करा दी जाती।
हाँ, हम लोग को जब वापस आए तो करा दिया गया था शादी, दोनों घरवालों की मर्ज़ी से।
हम्म हम्म। अब मतलब कि लाइफ सही चल रही है?
हाँ, लाइफ़ सही चल रही है।
हम्म काहे रो रही हैं बात बात पे? बहुत याद आता है मम्मी पापा वो दिन जब घर से भागी थी
हुँ, हाँ।
कि क्या दिक्कत हुई थी? हमें लग रहा है कोई गहरा घाव आपको लगा है, आप बता नहीं रही हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं, बहुत याद आता था बस।
हम्म हम्म क्या याद आता था, थोड़ा बताइए ना, क्या?
कि कैसे रहते होंगे।
मम्मी पापा, मम्मी पापा के लिए रोती थी।
हाँ, मम्मी-पापा, भाई।
देख सकते हैं एक लड़की भर भले ही अपने घर से विदा हो जाती है, लेकिन उसे तब भी मम्मी पापा की याद आती है। वो माँ माता पिता के लिए रोती है। एक बार दिखाइएगा, इनका फेस दिखाइएगा कि मतलब कि आज भी वो दिन याद करके अपने माता पिता के लिए रो रही हैं कि मतलब कि हमने कहीं न कहीं ये चीज़ें गलत की है जो माता पिता के बिना मर्जी के शादी कर ली। इसी बात पर रोती हैं आप?
हाँ।
अच्छा, जब आप घर पे वापस आई तो मम्मी पापा का क्या रिएक्शन था?
बहुत अच्छे से बात करते थे, कुछ नहीं बोले।
कुछ नहीं बोले। कुछ नहीं बोले कि क्यों भाग गई, ऐसा क्यों कदम उठा ली?
नहीं, कुछ नहीं कहें, एकदम अच्छे से आ, बात करते हैं।
हाँ।
वही तो कहते हैं, समझेंगे तो खाली मम्मी पापा भाई बहन और कोई नहीं।
ये समाज नहीं समझेगा, समाज सिर्फ ताना मारेगा।
हाँ।
ताने तो आप लोगों को खूब सुनने को मिले होंगे।
हाँ, बहुत ताने सुनने को मिले थे बहुत लोगों के।
कि किस किस तरह के ताने मिले हैं सुनने को?
वही कि दूसरी जाति में शादी के लिए जैसे गाँव वालों के मतलब जो गाँव के लोग हैं उनके द्वारा मारे गए थे ताने जैसे कि वो दूसरी बिरादरी में शादी कर लिया, इनके घर पे खाना वगैरह ये सब, इनके पार्टियों में नहीं जाना, ऐसे सब।
हम्म। अच्छा, कि मतलब कि आप दूसरी बिरादरी में शादी कर लिए हैं तो आपके घर कोई हाँ, तो आपके यहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ था कि?
रिलेशन नहीं रखना, ऐसे चीज़ें ताने मारे।
नहीं, मेरे यहाँ कुछ नहीं हुआ था। बस परिवार में जब मेरी शादी हुई थी तो ग्यारह लोग में से दो तीन लोग नहीं आए थे और सब लोग आया था।
हम्म। कौन कौन लोग थे जो नहीं आए थे?
ये हम नहीं बताएँगे, लेकिन दो तीन लोग थे जो नहीं आए।
मतलब परिवार में ही कुछ ऐसे लोग थे जो नाराज का खासा नाराज थे।
हाँ, जो नहीं आए। हाँ हाँ।
मम्मी पापा आए थे?
सब लोग आए थे।
मम्मी पापा भाई बहन सब लोग आए थे?
हाँ, सब लोग आए।
क्या भाभी भी नाराज थी क्या?
नहीं, भाभी भी नाराज़ नहीं थी, मंदिर से हुआ था इसकी वजह से बहुत कम लोग आए थे, जो मेन मेन थे और कोई नहीं।
हम्म। तो मत मंदिर में क्या रखा है, फाइव स्टार होटलों में क्या रखा है, शादी तो कहीं भी हो सकती है, वो तो मन का एक मिलन है।
हाँ।
अभी आप लोगों के जीवन में क्या चल रहा है, अब आगे क्या तैयारियां?
अभी हम लोग का यही चल रहा है कि हम लोग अभी नॉर्मली सिर्फ रह रहे हैं, हमारी पढ़ाई चल रही है, इनकी भी पढ़ाई चल रही है, ये पुलिस वगैरह की तैयारी कर रही हैं अभी।
हम्म। हम्म। आप क्या, आप किसकी तैयारी कर रहे हैं?
हाँ, गवर्नमेंट जॉब की। हम फार्मेसी में हैं, diploma in pharmacy first year है मेरा।
अच्छा, किस में कर रहे हैं?
इस बार अभी।
अच्छा, मेडिकल, मेडिकल डिपार्टमेंट में।
मेडिकल लाइन की। हाँ।
आप क्या, आप किसकी तैयारी कर रही हैं?
अभी B A B A third year में इस बार पेपर देंगे और S S C G D constable का इस बार फॉर्म आएगा तो भरेंगे, अभी आया नहीं है फॉर्म।
हम्म। कांस्टेबल बनेंगी, पुलिस विभाग में जाएंगी।
हाँ।
एक कहाँ है, एक न्यूज़ पढ़ी थी आपने, एक पति है जो अपनी पत्नी को पढ़ा लिखा करके दरोगा बनाता है, फिर वो पत्नी भाग जाती है, सुना है आपने?
नहीं, ऐसे केसेस हमने देखा है, मतलब पुलिस वाला तो नहीं देखा, लेकिन बहुत केसेस देखा है जहाँ लड़की को जॉब लग जाता है तो लड़की छोड़ के चली जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जिस तरीके से ये हमारे साथ दिए पिछले सात साल अब पूरे हो चुके हैं, तो ऐसे में
हम्म। इस सात साल नहीं सात जन्म है, क्योंकि आप लोगों ने लव मैरिज शादी की है, कहीं ना कहीं बहुत कठिनाई उठाई होगी, माँ बाप परिवार समाज सबसे लड़ा होगा आपने।
हाँ। सबसे लड़ के फिर उसके बाद जब घर वालों ने एक्सेप्ट कर लिया तो विश्वास रहता है कि आगे कोई धोखे की बात नहीं आएगी।
हम्म।
सबसे बड़ी बात ये होती है कि घर वाले ने एक्सेप्ट कर लिया दोनों तरफ से।
ये सात साल हो, सात साल हो मतलब कि
हाँ अभी यही आएगा जून तो सात साल पूरा हो जाएगा।
हम्म सात साल हो गया, अब आप कांस्टेबल की तैयारी कर रही हैं, धोखा तो नहीं देंगी बीच में?
नहीं।
कैमरे के सामने वादा है ये?
हाँ वादा है।
ये जब आप कांस्टेबल बनेंगी तो अगर आप धोखा देंगे तो यही यही चलेगा सब पे।
हाँ हाँ ठीक है।
फिर आएँगे हम फिर आएँगे चैनल के पास तब।
आ? <laughs> तभी ये भाई साहब कहेंगे न्याय दिला दीजिए। हाँ दोनों में से कोई नहीं छोड़ेगा ना?
<laughs>
नहीं।
पक्का?
पक्का।
एक बार I love you बोल दीजिए।
रहने दीजिए उसको हम बोलते रहते हैं हमेशा टाइम से।
हाँ? हाँ टाइम से बोलते हैं। दिन भर में कितने बार? दिन भर में कितने बार?
अब गिनते नहीं अब इसमें गिनना क्या होता है।
हाँ जब अच्छा ये भी बोलती हैं कि आप ही बोलते हैं?
हाँ, दोनों तरफ से रिप्लाई भी रहता है।
हम्म आप भी बोलती हैं?
हाँ।
हाँ।
अच्छा शुरू शुरू में कभी ऐसा हुआ था कि आप लोगों ने सब शब्दों का यूज किया था I love you का कि नहीं ऐसे ही?
नहीं, बहुत दिनों बाद किए थे हम लोग मतलब शुरू-शुरू में नहीं किए थे।
हम्म।
जब मतलब बातें हुई थी, उसके बाद जब अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होने लगा, फ्रेंडशिप से ज़्यादा बढ़ के, तब उसके बाद हम लोगों ने इस चीज़ इन चीज़ों का इस यूज़ किया था।
हम्म। हम्म। हम्म आपने
नहीं हमने नहीं किया था पहले इन्होंने किया था।
जब ये बोले शौक शौक रह गई थी कि बस नॉर्मली एक्सेप्ट हो गया?
नहीं बोले थे।
बोल दी थी। <laughs> क्या बात है। चलते चलते दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे जो इस तरह की शादियां करते हैं समाज में, लव मैरिज कर लेते हैं, कुछ लोग अरेंज मैरिज कर लेते हैं, आप इन दोनों शादियों में किसे बेस्ट मानते हैं आप लोग?
अ, हम लोग लव मैरिज को बेस्ट मानते हैं लेकिन अगर जब वो घर से हो जाए, घर वाले की राज़ामंदी से हो जाए, तब
हम्म।
तो सही।
उसी को बेस्ट मानते हैं। अरेंज मैरिज में अ, ये रहता है कि लड़की और लड़के को घर वालों के मर्ज़ी से पसंद करना पड़ता है लड़के को और लव मैरिज में लड़की लड़का एक-दूसरे को पसंद करते रहते हैं।
हम्म। लेकिन ये भी है अगर अरेंज अरेंज मैरिज में माँ बाप की मर्जी से हो रहा है, लेकिन हालांकि अब तो स, सभी डिसाइड करते हैं, अब तो लड़का भी देखता, पहले ऐसा नहीं होता था। लेकिन कभी कभी होता है कि अरेंज मैरिज वाली शादी अच्छी निकल जाती है। हाँ?
हाँ, अरेंज मैरिज वाली भी कभी अच्छी निकल जाती है।
कभी कभी लव मैरिज वाली भी
हाँ, अच्छी निकल जाती है और बुरी भी हो जाती है लव मैरिज वाली भी।
हम्म। हम्म
और ऐसा तो अरेंज मैरिज में भी होता है कि लड़की फिर भी छोड़ देती है।
हाँ। लेकिन बुराइयां दोनों में है।
दोनों में है।
दोनों में।
हम्म क्या कहना चाहेंगे लड़कियों को, क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम्म।
वो भी दरोगा वरोगा बने कि पहले घर से भाग के शादी होती?
नहीं पहले कुछ करें।
हम्म
अपने पैर पे खड़े हों तब फिर कुछ करें शादी।
और घर
हम्म
तब सब कर लेंगे। एक्सेप्ट तब समाज भी नहीं देखेगा।
तब कर लेंगे। हाँ।
और तब घर वालों को भी कहना चाहेंगे कि लड़की लड़के दोनों को समय दें और लड़ बच्चे भी जो कहते हैं उनको भी सुनने का प्रयास करें।
हम्म।
क्या बात है। तो अभी हम दिखा रहे थे इन दोनों की प्रेम कहानी, किस तरह से ये लोग घर से भागते हैं और किस तरह से परेशानियां उठाते हैं। अब ये मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, अब ये पुलिस विभाग की तैयारी कर रहे हैं। हमारे दोनों लोगों की शुभकामनाएं हैं, ये जोड़ी सलामत रहे और घर वाले भी मान गए हैं। फिलहाल आप इनके बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं। प्रमोद गुप्ता, j bharat, jaunpur.